इंडिया टीवी क्राइम अलॉट गवाहों के अलावा फॉरंसी का सबूतों को आधार पे बनाया गया है साथ ही छतरपूर के जंगलों से बरामच शद्दा की हड्डियों और उनकी डियने रिपोर्ट भी चार्ड शिट में शामिल है इसके अलावा पुलिस आफ्ता पुना वाला के कबूल नामा और नार्को टेस्स की डिपोर्ट को भी इसमें शामिल करने वागी इससे पहले पुलिस ने छतरपूर के जंगलों से मिली हड्डियों का पोस्माटम कराया था जिसमें पाया गया कि ये हड्डियां शद्दा की हैं इसके साथ ही रिपोर्ट में ये बात सामने आई थी कि शद्दा की हड्डियों को आरी से रेत रेत कर काटा गया था जिसकी वज़े से उसकी हड्डियों में दातों के निशान मिले थे वही कहा जा रहा है कि इस चार्चीट में पुलिस आफताफ पुनवाला का कबूल नामा और नार्कोर्टेस की रिपोर्ट भी शामिल करने वाली है हलाकि इस रिपोर्ट की कोट में खास एहमियत नहीं होगी वैसे भी शद्धा वॉकर मर्डर केस के बारे में सभी जानते हैं इस केस ने पूरे देश को बुरी तरह से जंजोर के रख दिया है चुरुआती जाच में तो शद्धा को गुमशुदा माना जा रहा था लेकिन जब शद्धा के लिविन पार्टनर को हत्या के केस में गिरफतार किया गया तो इस केस ने संसनी केस मोड ले लिया बताते चले आफता पूरणवाला ने 18 माई को दिल्ली स्थित महरोली में किराय के फ्लैट में जगडे के बाद शद्धा वाकर की हत्या कर दी थी जिसके बाद उसने शद्धा के शव के 35 टुकडे कर दिये थे बाद में उन्हें कई दिनों तक जंगलों में ठीकाने लगाता रहा थे चुर्म कितना भी संगीन क्यों ना अपरादी कितना भी शातिर क्यों ना हर रास से उठेगा परता सामने आएगी हर ख़बर की सचाएंगी इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट पर क्राइम की खबरों से अपडेटिट रहने के लिए इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट चैनल यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना नभूले साथधान रहे सुरक्षित रहे देखते रहे इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट